Hello and welcome friends, Microsoft SQL सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो है माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल की। एसक्यूएल में हम क्या सीखने वाले हैं, क्या नया है। देखिए, एक हमारे व्यूअर है जिन्होंने पूछा सर 100 और thousands of record how can we enter if we created a table with using queries in Microsoft Access in SQL। अब एसक्यूएल व्यू आपको मिल जाता है Microsoft Access में, तो वो 100 और thousands of records how can we enter, इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो क्रिएट पे जाएंगे, ये क्रिएट पे आ गए और यहाँ से आएंगे क्वेरी डिजाइन पर। क्वेरी डिजाइन पे जैसे ही आएंगे ये विंडो ओपन होगी, इसको बंद कर दीजिए, क्लोज कर दीजिए। एंड क्लोज करने के बाद यहाँ एसक्यूएल पे क्लिक कर दीजिए, बस हो गया काम। यहाँ पर आप जो भी लिखेंगे ना उसमें आप जितने चाहे उतने रिकॉर्ड एंटर करा सकते हैं। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। जैसे टेबल को क्रिएट करने के लिए यहाँ हमें लिखना होता है कोड क्रिएट टेबल, तो ये लिख दिया हमने क्रिएट टेबल और टेबल का नाम दे देते हैं। ठीक है, जैसे मैं दे देता हूं स्टूडेंट टी यानी टेबल, तो ये स्टूडेंट टी नाम दे दिया और ब्रैकेट को ऐसे ओपन कर लीजिए। अब ये स्टूडेंट टी नाम से टेबल क्रिएट हो जाएगी आपकी। अब इसमें क्या क्या चीजें देनी है वो देख लीजिए। लाइक मान लीजिए स्टूडेंट का रोल नंबर होगा तो यहाँ पे लिख देता हूं मैं रोल नंबर। अच्छा, ये जो रोल नंबर लिखेंगे इसके बीच में आप अंडरस्कोर जरूर लगाइएगा। तो ये लिख दिया रोल नंबर, और ये रोल नंबर हो गया। अब ये roll number int data type है, अगर आप इसे प्राइमरी की बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। यहाँ लिख देंगे कि प्राइमरी की, फिलहाल मैं नहीं बना रहा, एंटर करता हूँ, नीचे आता हूँ, यहाँ पे नेम लिखना है तो नेम को मैं डायरेक्टली कर देता हूँ टेक्स्ट डेटा टाइप। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ लिख दिया टेक्स्ट सिंपली, फिर कॉमा देते हैं। अगर एज देना है तो यहाँ पे एज दे दीजिए। ठीक है, तो एज भी जो है इंटीजर डेटा टाइप हो सकता है। ठीक है, आप कुछ और भी रख सकते हैं एज को। ठीक है, तो ये यहाँ पे इंट डेटा टाइप मैंने रख दिया। मान लीजिए इतने ही फील्ड में रखने हो तो इसको बंद कर दीजिए और यहाँ से रन पे क्लिक कर दीजिए, काम हो गया है। यहाँ पे देख सकते हैं स्टूडेंट टी नाम से टेबल क्रिएट हो गई। अब इसमें रोल नंबर भरिए ना, कितना भरेंगे यहाँ, जितना चाहे जितनी मर्जी चाहे उतना रोल नंबर फिल कीजिए। आप यहाँ पे 1 कर दिया, यहाँ पे नेम कर दिया राम, RM Ram लिख दिया मैंने, और फिर यहाँ पे आए एज लिख दिया 44। ठीक है, यहाँ पे आया नीचे 2 कर दिया, यहाँ पे कर दिया श्याम। ठीक है, तो ये श्याम हो गया। और यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पे कर दिया मैंने एज लाइक 34। फिर यहाँ पे आए सोनू, सोनू यहाँ पे नेम कर दिया और एज कर देते हैं इनकी 35। ठीक है, इसी तरीके से 4 कर दिया। Abundant of records you can enter here, it's very easy, आप देख सकते हैं। बस यही बताने के लिए वीडियो बनाया था मैंने। Thank you for watching this video.